हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे आज के इस वीडियो के अंदर। उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। ये जो मेरा सीरीज़ है Economic Bibliotheca, उसका आज मैं पार्ट टू है जो वो डिस्कस करने वाला हूँ। ये जो मैंने वीडियो बनाया वो दो तरह के लोगों के लिए बनाया है। एक लोग वो हैं जो जानते हैं Monetary policy क्या होती है या Monetary Policy Committee क्या होती है, उसकी कंपोजिशन, फंक्शन या ऑब्जेक्टिव, और वो लोग जानना चाहते हैं और डिटेल में इसके बारे में, उनके लिए वीडियो है। और दूसरे तरह के लोग वो हैं जिनको आइडिया नहीं है, लेकिन वो कहीं ना कहीं रिलेट कर सकते हैं, वो जानना चाहते हैं कि महंगाई होती है, जो महंगाई दर होती है जिसको हम inflation बोलते हैं, वो किस तरीके से बढ़ती है, किस तरीके से घटती है, उसको कंट्रोल करने के लिए क्या किया जाए, क्या करें तो वो कम होगी, क्या करें तो वो बढ़ेगी, उसका पूरा का पूरा डिटेल में हम लोग समझने वाले हैं इस वीडियो में। तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए शुरू से अंत तक, बहुत अच्छा लगेगा आपको। एक एक डिटेल को बहुत डिस्कस डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर करेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि मैं इस जो वीडियो है मेरा, जो मेरा प्रेजेंटेशन है, उसका जो कॉन्टेक्स्ट है, उसका जो कंटेंट है, उसको कवर करने से एक चीज़ मैं पहले बोल देना चाहता हूँ कि ये वीडियो क्यों हम बना रहे हैं, ये वीडियो हम क्यों देख रहे हैं। अगर हम समझना चाहते हैं कि महंगाई किस तरीके से कंट्रोल की जाती है, उसकी तरफ से सरकार टेक्निकली क्या स्टेप्स लेती है जिससे वो कंट्रोल की जा सके, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही अच्छे होने वाली है। उसके लिए मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाना चाहूँगा और मैं समझाना चाहूँगा आप लोगों को कि किस तरीके से पहले ये महंगाई जो दर है, जो inflation रेट हम बोलते हैं, उसको कंट्रोल किया जाता था। तो एक टाइम था जब पूरी तरीके से ये आर बी आई के Governor के अंडर था, वो हुआ करता था, और वो इसको पूरी तरीके से कंट्रोल करते थे कि किस तरीके से जो महंगाई की दर है उसको कंट्रोल किया जा सके। लेकिन वहाँ पर इशू ये था कि आर बी आई के जो गवर्नर्स हैं वो टाइम के साथ चेंज होते रहते हैं, तो सबका एक पॉइंट ऑफ व्यू, एक पॉइंट ऑफ थिंकिंग अलग अलग होता है, व्यू पॉइंट अलग होता है। तो इसके चलते मॉनेटरी जो आ, जो डिसीजंस थे उनको लेना, उनको रिटेन कर पाना बहुत ही ज़्यादा कठिन हो रहा था। इसके लिए एक टाइम पर आर बी आई Governor को हेल्प करने के लिए एक टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी का गठन किया गया, जिसमें एक्सपर्ट्स हुआ करते थे monetary, economic department, central banking की तरफ से, फाइनेंशियल मार्केट की तरफ से, पब्लिक फाइनेंस के अलग अलग कमिटीज़ की तरफ से। तो जो टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी थी, जिसको हम टी ए सी भी बोल सकते हैं, वो इस तरीके का डिसीजंस लेने के लिए हेल्प किया करती थी। बट उसके बाद दो हज़ार सोलह के अंदर urjit patel की कमेटी, यू पी में लिख रहा हूँ urjit patel कमेटी, उस टाइम ये डेप्यूटी Governor हुआ करते थे आर बी आई के। urjit patel की कमेटी ने बोला नहीं नहीं, एक Monetary policy के लिए एक स्पेशल कमेटी होनी चाहिए जो कि इस डिसीजंस को ले with the help of voting की जाए, अलग अलग लोग हों, अलग अलग स्ट्रीम के हों। तो वहाँ पर ये निकल के आया कि गवर्नमेंट बोलती है एक्स मेंबर हों, आर बी आई बोलता है वाई मेंबर हों, तीसरी कोई इंडिपेंडेंट लोग जो हैं वो बोल रहे हैं जेड मेंबर्स हो। तो इस चीज़ को लिखा करके एक सहमति बना करके एक मुद्दे पे पहुँचा गया और वहाँ पे डिसाइड किया गया कि टोटल इसके छः मेंबर होंगे। तो उससे पहले मैं यही चीज़ यहाँ पे कहना चाह रहा हूँ कि monetary policy committee M P C is a member committee formed after the amendment in R B I act उन्नीस सौ चौंतीस। आर बी आई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस और फाइनेंस एक्ट दो हज़ार सोलह के अंदर चेंज करके इस चीज़ को किया गया, एम पी सी को गठन किया गया। The basic objective of the M P C is to maintain the price stability and accelerate the growth of the economy. Price की स्टेबिलिटी मतलब महंगाई दर, महंगाई दर को कंट्रोल करना है, प्राइस की स्टेबिलिटी को रखना है, उसके लिए एम पी सी का यूज़ होने वाला है। आगे बढ़ें, आपने टर्म कई बार सुन लिया होगा monetary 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 policy. Monetary policy है क्या? तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी होती है वो दो तरह की होती है, एक होती है Monetary policy, एक होती है फिस्कल पॉलिसी। फिस्कल पॉलिसी होती है पैसा कहाँ से कमाया और कहाँ गंवाया। टैक्स, टैक्स मतलब क्या होता है? रिवेन्यू, मतलब कहाँ से कमाया, और स्पेंड मतलब एक्सपेंडिचर, कहाँ खर्चा किया। तो आपने कहाँ से कमाया और कहाँ खर्चा किया, ये आता है फिस्कल पॉलिसी के अंदर। मतलब आप समझें, एक बहुत बेसिक एग्जांपल मैं दे रहा हूँ। सपोज ये एक टैप है जिसको हम नल बोलते हैं और इसके अंदर से पानी गिरता है, तो ये कहाँ से यूज़ करता है, ये कहाँ से पानी को लाता है और कितना पानी निकालता है, वो फिस्कल पॉलिसी है। और इस जब हम टैप को रोटेट और एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेंगे तो हम कंट्रोल करेंगे कि उसके अंदर से पानी कितना निकले। ये है Monetary policy, जहाँ पर हम कंट्रोल करते हैं पैसे के बहाव को, मतलब कि जो मनी है वो कितना फ्लो करे इनटू the system और आउट ऑफ the system, वो कंट्रोल करने के लिए उन जो पॉलिसीज़ बनाई जाएंगी उनको हम Monetary policy कहेंगे। Monetary policy है क्या? Monetary policy refers to the policy of the Reserve Bank of India with regard to the use of monetary instrument. Monetary instruments अलग अलग यूज़ करने हैं, उसकी सहायता से इसके फ्लो को कम ज़्यादा करेंगे। मैं बोलता हूँ एक टैप है, टैप के अंडर मैंने कोई आ, कोई आ, नोब लगा दिया या कोई आ, कोई ऐसा कवर लगा दिया जो उस पानी के फ्लो को रोक ले, वो एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि पानी के फ्लो को रोक रहा है। इस तरीके से कुछ ऐसे टेक्निकल इंस्ट्रूमेंट जो कि मनी के फ्लो को रोकें या बढ़ाएं, उनको मॉनेटरी इंस्ट्रूमेंट्स कहते हैं। कंट्रोल क्या करना है? Achieve the goal of G D P growth and lower inflation rate. Inflation rate के साथ कुछ सिस्टम, कुछ ऐसे स्टोरी ऐसी है दोस्तों कि inflation रेट बहुत कम भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए। अगर बहुत कम हो गई इसका मतलब कंट्री के अंदर, इकोनॉमी के अंदर कोई ग्रोथ नहीं हो रही है।
क्योंकि डिमांड ही जनरेट नहीं हो रही है। अगर आप मार्केट में जाते हैं और बोलते हैं यार मुझे एक किलो आप है ना पोटैटो दे दो, तो उस केस में उसका रेट कैसे डिसाइड होगा? जितने लोग वहाँ पर खरीदने वाले हैं। अगर उसकी डिमांड ज़्यादा है तो रेट ज़्यादा होगा। तो इसका मतलब डिमांड ज़्यादा, रेट ज़्यादा, मतलब inflation का रेट ज़्यादा। और अगर inflation का रेट कम है मतलब डिमांड कम है, डिमांड कम है मतलब लोग कम कमा पा रहे हैं, वो कम खर्च करना चाहते हैं। इस केस में जो inflation का जो रेट है वो कम होगा। तो कम होना भी हार्मफुल है और ज़्यादा हो गया तो हार्मफुल है ही, क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो हार्मफुल है। तो इसको हमेशा एक रेंज बाउंड रखना पड़ता है, वो रेंज इंपॉर्टेंट होती है। तो monetary policy refer refers to the credit control measure, credit का कंट्रोल मेजर जो कि central bank of the country करता है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। ऑब्जेक्टिव क्या है Monetary policy के? इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ावा देना, प्राइस को कंट्रोल करना, एक्सचेंज रेट की स्टेबिलिटी को कंट्रोल करना। मतलब ऐसा नहीं कि भाई डॉलर और रुपी का फ्लक्चुएशन ऐसा हो जाए कि जो कंट्री से बाहर से हमने लोन लिया है या जितना हम इंपोर्ट करते हैं उसके बदले हमको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसा देना पड़े, वो भी ना हो। बैलेंस ऑफ पेमेंट के इक्विलिब्रियम को बना के रखना, मतलब कि कितना मेरा इंपोर्ट हो रहा है, कितना एक्सपोर्ट हो रहा है, उसके जो इक्विलिब्रियम है उसको बना करके रखना। एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देना, मनी न्यूट्रल रहे उसको देखना, इनकम का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल रहे, कहाँ कितना पैसा जाना चाहिए वो डिटरमाइन रहे उसको देखना, बिजनेस साइकिल्स को कंट्रोल करना, एक्सपोर्ट को प्रमोट करना, इंपोर्ट को सब्स्टिट्यूट करना। इंपोर्ट हमको घटाना है और एक्सपोर्ट बढ़ाना है, ये क्लियर होना चाहिए। Investment in standard of living, control of inflation and deflation. यार आगे बढ़ने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, यार प्लीज़ मेरे चैनल को है ना यार सब्सक्राइब कर दो यार, नहीं तो है ना ये जो वीडियोस मैं बना रहा हूँ ये आप लोगों तक पहुंच नहीं पाएंगे। और बेल आइकन को ज़रूर दबा दो उसकी बगल से, क्योंकि अगर बेल आइकन को नहीं दबाएंगे तो नोटिफिकेशन मेरे वीडियोज़ का आ नहीं पाएगा। प्लीज़ लाइक कीजिए मेरे वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दे रहा हूँ और बहुत ही आसान भाषा में स्टोरी टेलिंग के जरिए, जो कि सुनने में भी अच्छा लगता है और समझने में भी अच्छा लगता है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को लाइक और वीडियोज़ को शेयर कीजिए। एम पी सी क्या है? M P C section forty five Z B जो कि R B I act nineteen thirty four के अंडर आता है, उसके तहत इसका गठन किया गया। टारगेट दिया गया है कि यार चार प्लस माइनस दो, मतलब कि मिनिमम दो परसेंट और मैक्सिमम छः परसेंट। ये एक रेंज बाउंड inflation होना चाहिए, जिसे रेंज बाउंड की मैं बात कर रहा हूँ। इससे कम भी गलत, इससे ज़्यादा तो गलत है ही। तो इस तरीके की ये बात है। कंपोजिशन क्या है एम पी सी की, इसके बारे में बात करते हैं। Monetary policy का जो पहला मीटिंग हुआ था वो तीन अक्टूबर दो हज़ार सोलह को हुआ था, ये डेट इंपॉर्टेंट है। Monetary policy के अंदर छह लोग हैं बेसिकली। एक होते हैं Governor रिजर्व बैंक के, वही चेयरपर्सन होते हैं, चेयरमैन होते हैं। एक होते हैं डेप्यूटी Governor जो कि इंचार्ज होते हैं Monetary policy जो डिपार्टमेंट होता है उसकी, जो कि अभी है बी पी कानूंगो।
Governor हैं हमारे shaktikanta das. तीसरे जो होते हैं वो रिजर्व बैंक के ही एक काफ़ी सीनियर अफसर होते हैं जो कि बोर्ड ऑफ मेंबर के अंदर होते हैं, वो है माइकल देवपात्रा, मेंबर होते हैं। उसके अलावा तीन लोग ऐसे होते हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से होते हैं, जो इंडिविजुअल्स होते हैं, जो बाहर से लाया जाता है, वो एज ऑफ now हैं रविंद्र ढोलकिया I I M Ahmedabad से, professor Pammi Dua Delhi school of economics and Shri Chetan Ghate I S I S I Indian Statistical Institute के मेंबर हैं कलकत्ता से। तो ये छह लोग हैं, ये डिसीजन लेते हैं, ये बताते हैं यार कि नहीं, ये वोटिंग होती है बेसिकली। जब monetary policy का मीटिंग होता है, उससे पहले मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि जो monetary policy जो कमेटी है वो साल में छः बार बैठती है, हर दो दो महीने में। अब भी रिसेंटली दिसंबर में fifth bi monthly monetary policy का मीटिंग हुआ है, जिसके अंदर चेंज नहीं किया गया है रेट्स के अंदर। रेट्स कुछ ऐसे होते हैं, repo rate होता है, bank rate होता है, रिवर्स repo rate होता है, और भी अलग अलग तरह के रेट्स होते हैं जिनके जरिए इकोनॉमी के अंदर पैसे का जो फ्लो है उसको कंट्रोल किया जाता है। ये इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बात यहाँ पर यही है दोस्तों कि monetary policy जो एक बार कमेटी बना दी गई, उसकी मीटिंग्स होती हैं, उसमें डिसीजन लिया जाता है, पॉलिसी जो रेट्स होते हैं उनको किस तरीके से अलाइन रखें, किस तरीके से उनको रेंज बाउंड रखें, टारगेट के अंदर लाएं। लेकिन डे टू डे बेसिस पर भी डे टू डे बेसिस पर भी जरूरी है इस चीज़ को मॉनिटर करना, क्योंकि हर दो दो महीने में एक बार मीटिंग करते रहेंगे, बट जो डिसीजंस लिए गए उनको इम्प्लीमेंट अगर करना है तो थ्रू आउट the जो दो महीने का जो पीरियड है उसके अंदर करना पड़ेगा। और वो आर बी आई का एक डिपार्टमेंट है, financial markets operation department, financial market operations department, जो कि इसको डेली बेसिस पर मीटिंग कर करके उसको देख करके कि उसमें किस तरीके से उसका इम्प्लीमेंटेशन किया जा रहा है वो देखता है। फाइनेंशियल मार्केट्स की कमेटी है वो बैठती है डेली बेसिस पे, लिक्विडिटी को देखती है कि इकोनॉमी के अंदर कितनी लिक्विडिटी है आज अभी। तो इसके अंदर मैं कुछ इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगा कि अलग अलग टूल्स होते हैं इसको देखने के लिए, जो इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ monetary policy है। ये बहुत ही वास्ट और बहुत ही डीप टॉपिक है, मतलब मैं कहूँगा कि एक एक जो वर्ड मैंने इस स्लाइड के अंदर लिखा है उसके ऊपर मैं एक एक वीडियो बना सकता हूँ आधे आधे घंटे का। मैं बनाऊंगा भी, एक एक करके हम कवर भी करेंगे और डीप में समझेंगे चीज़ों को बेहतर तरीके से। बट एज ऑफ now मैं बताना चाहता हूँ दो तरह के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं monetary policy की, एक होता है क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट, एक होता है क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव कुछ नंबर्स का खेल और क्वालिटेटिव मतलब कुछ बातों का खेल। क्वांटिटेटिव मतलब कि एक होता है कैश रिजर्व रेशो जो कि चार परसेंट है एज ऑफ now. अब ये क्या है, क्यों होता है, क्या ज़रूरत है, कैसे इसे कंट्रोल करते हैं, उनको हम धीरे धीरे कवर करेंगे। एक वीडियो में कवर करने जाएंगे तो वीडियो इतनी लंबी हो जाएगी आप लोग देख ही नहीं पाएंगे उसको। दूसरा होता है S L R, statutory liquidity ratio. एक होता है open market operation, bank rate, repo rate, reverse repo rate, marginal standing facility, liquidity adjustment facility.
कुछ होते हैं क्वालिटेटिव, जैसे कि direct action, moral suasion and direct money का जो मार्जिन है, सेलेक्टिव और डायरेक्ट मनी। कुछ कुछ इस तरीके के ये जो टूल्स हैं वो होते हैं। तो दोस्तों यार इस वीडियो को मेरे हिसाब से मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत बहुत पसंद आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना, इसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। अगर आप लोगों के कुछ डाउट्स हैं Monetary policy को लेकर के, प्लीज़ प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली उसको आंसर करूंगा हंड्रेड एंड वन परसेंट और कोशिश करूंगा कि आपको Monetary policy या फिर inflation रेट या उसको कंट्रोल करने से रिलेटेड कोई सिंगल भी डाउट ना रहे। कोई भी डाउट है प्लीज़ वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। Thank you very much, have a nice day.